सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप whatsapp यूज़ करते हैं और whatsapp पर आपका कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ जाती है। बेसिकली ये प्रॉब्लम आती है जब आप जो है कोई थर्ड पार्टी whatsapp यूज़ कर, कहने का मतलब है कि जैसे एफ एम whatsapp हो गया, gb whatsapp हो गया, ऐसे whatsapp अगर आप यूज़ करते हो और उस पर आपको कुछ इस तरह से शो करता है you need the official WhatsApp, मतलब आप Official WhatsApp को यूज़ करिए। अगर आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ चुकी है तो आपको क्या करना है, और अगर आप उस उनको बंद करके Official WhatsApp को यूज़ करते हैं तो भी अगर आपको ये प्रॉब्लम आ चुकी है तो क्या करना है, मैं आपको बताने वाला हूँ इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसके लिए आपको करना क्या है, बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको एक रिपोर्ट करनी होगी, ठीक है। वो रिपोर्ट क्या है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले आप एक काम कर सकते हैं, वैसे तो कई लोग बताते हैं कि इसका आप क्लियर डेटा और क्लियर कैच कर लीजिए जो आपका whatsapp है, बट उससे काम नहीं बनता है। तो डायरेक्टली इसका एक ही सॉल्यूशन बनता है, वो है रिपोर्ट करना। उसके लिए आपको प्ले स्टोर पर आना होगा। प्ले स्टोर में आने के बाद whatsapp को सर्च करना है। Then उसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना और ऐप सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है, देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको EMAIL का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस EMAIL के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस EMAIL के ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे, आपको यहाँ पर एक रिपोर्ट सबमिट करनी होगी। लिखना क्या है देख लीजिए। Dear WhatsApp team, I am facing a problem in my WhatsApp. When I open WhatsApp it show a error, you need official WhatsApp to use this account. तो यहाँ पर this account and I am not using any other WhatsApp, मतलब like F M WhatsApp, G WhatsApp etcetera. I have already tried all solution, please fix this problem as soon as possible. ये लिखना है आपको। लिखने के बाद आप अपना जो whatsapp नंबर है, ठीक है, वो यहाँ पर नीचे लिख सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर लिख दीजिए, मतलब अपना जो नंबर है whatsapp नंबर वो यहाँ पर लिख सकते हैं। और वैसे तो आपको जो रिप्लाई है वो आपकी मेल पर मिल जाएगा, जिस मेल से आप यहाँ पर मेल करेंगे, रिपोर्ट करेंगे, उस मेल पर आपको इनका जो भी होगा रिप्लाई वो मिल जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी जाएगी, प्रॉपर समझाया जाएगा आपको। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.